सर, स्वागत है आपका संसद टीवी में। सबसे पहले बात करते हैं नॉर्थ ईस्ट की। लगातार कनेक्टिविटी पर फोकस रहा है सरकार का, इंफ्रास्ट्रक्चर पर फोकस रहा है, इंक्लूसिविटी पर फोकस रहा है। अगर हम हाई लेवल विजिट्स की बात करें तो 60 बार से ज़्यादा प्रधानमंत्री की विजिट हुई है नॉर्थ ईस्ट में, 400 से ज़्यादा यूनियन काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स जो हैं उनकी विजिट हुई है। किस तरह से आप देखते हैं नॉर्थ ईस्ट का ट्रांसफॉर्मेशन पिछले कुछ सालों में?
आपको भी सबको दुनिया को मालूम है, नॉर्थ ईस्ट लगातार आज़ाद के बाद जितना इम्पोर्टेंस देना था, जितना हक उनका था, उसको हक नहीं मिला, इम्पोर्टेंस नहीं दिया गया। आदरणीय प्रधानमंत्री @narendramodi जी जिम्मेदारी संभालने के बाद जो भी गवर्नमेंट ऑफ India का स्कीम होते हैं, स्पेशली नॉर्थ India के बारे में प्रधानमंत्री सोचते हैं। प्रधानमंत्री बनने के बाद रेगुलरली एवरी मंथ हर स्टेट पे कोई एमओएस, कोई कैबिनेट मिनिस्टर विजिट करना चाहिए, ऐसा एक एक्शन प्लान बनाए। और प्रधानमंत्री खुद 60 से ज़्यादा ट्रिप्स पर्यटन उस एरिया में विकास के विषय पर भी, अलग-अलग विषय पर भी टूर किया है। पहले नॉर्थ ईस्ट के लोग दिल्ली में चीफ मिनिस्टर हो, मिनिस्टर्स हो, एम पीस, एम एल एस मिलने के आए तो एक हफ्ता 10 दिन लगते थे, मिलते नहीं थे, कोई मंत्री कोई प्राइम मिनिस्टर वापस चले जाते थे। और उसके कारण नॉर्थ ईस्ट जनता में एक इनसिक्योरिटी फील आया। उसके कारण अलग-अलग इंसर्जेंसी ग्रुप्स का एक्टिविटी भी बढ़े। पहले पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं थी, एक साल दो साल से ज़्यादा कोई चीफ मिनिस्टर टिकते नहीं थे पहले। अब 10 साल से देखिए एक पॉलिटिकल स्टेबिलिटी, वो हमारा पार्टी नहीं दूसरा पार्टी का है तो भी एक पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आए हैं। कोई भी देश में दुनिया में अगर विकास होना है पॉलिटिकल स्टेबिलिटी होना चाहिए, एक कैपेबल लीडरशिप होना चाहिए। और हम प्रयास किया है पहले एक पॉलिटिकल स्टेबिलिटी, दूसरा प्रयास किया है इंसर्जेंसी ग्रुप्स, जितने भी अलग-अलग इंसर्जेंसी ग्रुप्स आपको मालूम है 10-15 दिन चक्का जाम करते थे, रोड ब्लॉक करते, रोड ब्लॉकेड करते थे, आंदोलन करते थे, सालों भर आंदोलन चलते थे। आपको अभी नॉर्थ ईस्ट में एक्सेप्ट आइसोलेटेड इंसिडेंट छोड़ के एक पीस आज नॉर्थ ईस्ट में आपको दिखते हैं और पॉलिटिकल स्टेबिलिटी दिखते हैं। हम प्रयास किया है रोड कनेक्टिविटी, क्योंकि जब मैं यूथ विंग में काम करता था पार्टी में, गुवाहाटी से दूसरा एक स्टेट में कैपिटल जाने के लिए 14 घंटा, 15 घंटा, 16 घंटा बस में जाते थे, दूसरा कोई रास्ता भी नहीं थे।
अभी जो पंद्रह घंटा सोलह घंटा रखने का समय अभी तीन घंटे दो घंटे चार घंटे में नेशनल हाईवेज कनेक्टिविटी। इसलिए एक रोड कनेक्टिविटी, एक रेल कनेक्टिविटी, एक air connectivity, waterway connectivity, political connectivity, stable connectivity, हमारा सरकार मोदी जी के नेतृत्व में एक विश्वास एक विश्वास कनेक्टिविटी भी है। दिल्ली में हमारे लिए सोचने वाले हैं, भारत के प्रधानमंत्री हमारे लिए सोचते हैं, भारत सरकार हमारे लिए है, ऐसा एक विश्वास लाने में भारत सरकार सफल हुआ है। इस पाँच साल में हम पाँच लाख करोड़ रुपए नॉर्थ ईस्ट के विकास के लिए खर्च किया है। स्पेशली कनेक्टिविटी, रोजगार रोजगार देने के लिए प्रयास किया है, हॉस्पिटल्स, एजुकेशन प्रयास किया है, स्किल डेवलपमेंट प्रयास किया है, एग्रीकल्चर विकास के लिए प्रयास किया है। ऐसा नॉर्थ ईस्ट में आज एक विश्वास आया है। नॉर्थ ईस्ट के नौजवानों को अच्छे एजुकेशन लाने के लिए प्रयास किया। अभी सबसे अच्छा इंग्लिश बात करने वाले नौजवान नॉर्थ ईस्ट में मिलते हैं। देश में कोई भी कोने में जाइए, नॉर्थ ईस्ट के नौजवान अच्छे काम करते हैं, एक विश्वास के साथ काम करते हैं, अलग अलग यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ते हैं। भारत सरकार आने के बाद narendramodi जी अलग अलग यूनिवर्सिटीज़ में नॉर्थ ईस्ट के बच्चों के लिए अलग रिजर्वेशन भी करवाया सीट्स, उधर भी वो लोग पढ़ते हैं। एक वातावरण, पॉजिटिव वातावरण नॉर्थ ईस्ट में पहली बार।